कोसी पुलिस और स्वाट टीम ने शस्त्र बनाने की फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। भारी मात्रा में अधबने हथियारों के साथ 4 हथियार तस्करों को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि कोसी के उटवार गांव में करीब 2 महीने से अवैध शस्त्र बनाने की फैक्ट्री की सूचना पुलिस को मिल रही थी, लेकिन पुलिस को उसके ठिकाने का पता नहीं चल पाया था। मुखबिर की सूचना के आधार पर पुलिस ने उटवार गांव में छापेमारी की, जिसके दौरान अवैध शस्त्र बनाने की फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया। घटना स्थल से 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिनके कब्जे से 3 बंदूक, 4 तमंचा, 3 देसी पिस्टल और अवैध हथियार बनाने के उपकरण बरामद किए हैं। पुलिस पूछताछ के दौरान आरोपियों ने और भी चौंका देने वाले खुलासे किए हैं। आरोपियों ने बताया कि कुछ हथियारों को तो वो यहाँ मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और बाकी के हथियारों को बिहार से मंगाकर यहाँ सप्लाई करते हैं। माना जा रहा है पकड़े गए शातिर आरोपियों का नेटवर्क बड़ा है। पुलिस इस पूरे नेटवर्क को खंगालने में जुटी है। पकड़े गए आरोपियों ने यह भी बताया कि उनके गैंग में 5 और लोग शामिल हैं। पकड़े गए शातिर आरोपियों की निशानदेही पर पुलिस फरार 5 आरोपियों की तलाश में दबिश दे रही है और जल्द ही गिरफ्तारी कर जेल भेजने का दावा कर रही है। पकड़े गए आरोपियों में सरजीत, शहाबुद्दीन, आमिद, ढाकेराम, इनमें से जगजीत का पूर्व में भी हथियार तस्करी का इतिहास रहा है। वो कुछ दिन पूर्व जेल से छूट कर आया था। उसी के संदेह पर पुलिस उसकी गतिविधि पर नजर रख रही थी और पुलिस को सूचना मिल रही थी कि जगजीत ने अवैध शस्त्र बनाने का अवैध कारोबार शुरू कर दिया है। पुलिस ने उटावर गांव में छापेमारी कर इस अवैध शस्त्र बनाने की फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया और चारों आरोपियों की गिरफ्तारी कर जेल भेज दिया।
सर, थाना कोसी पुलिस को क्या सफलता हासिल हुई है?
ये थाना कोसी के अंदर एसओजी टीम के साथ ये एक नगला उतार गांव पड़ता है। नगला उतार गांव में आज 3 लोगों को गिरफ्तार किया है। जरजीत सन ऑफ दीन मोहम्मद, आमिद पुत्र ऑफ हारिम और शहाबुद्दीन पुत्र ऑफ इस्माइल और चौथा व्यक्ति है ढाकेराम पुत्र ऑफ प्यारेलाल। इन लोगों से अवैध असला जो है बरामद किया गया है। बरामदगी का सामान जो है वो भी बरामद किया गया जिससे असला मैन्युफैक्चर करते हैं। इनके पास से 3 बंदूकें, 4 तमंचे, 3 देसी पिस्टल और हथियार बनाने के औजार गिरफ्तार किए गए। इनके 5 लोगों के नाम भी प्रकाश में आए हैं जो इनके साथ इस घटना में थे। इस घटना के अंदर वो लोग वांछित हुए हैं, शीघ्र उनकी भी गिरफ्तारी की जाएगी। इसके अंदर इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो जगजीत है उसका पूर्व में भी आपराधिक इतिहास रहा है, आर्म्स एक्ट, और इसके अंदर वो पूर्व में भी जेल जा चुका है और जेल से छूटने के बाद ये जानकारी आई थी कि वो पुनः इस तरह की गतिविधियों में लिप्त हो रहा है। इसके अंदर एसओजी टीम के साथ सीओ छाता के नेतृत्व में और कोसी की टीम ने दबिश दी थी। जैसा मैंने बताया ये सब चीज़ें वहाँ से बरामद हुई है और शेष 5 लोगों को भी शीघ्र गिरफ्तार किया जाए।
कितने दिन से हथियार बना थे और कितने सप्लाई कर चुके होंगे अब तक?
ये इनका दो मोडस ऑपरेंडी अभी तक अपने इंटरोगेशन में इन्होंने बताया कि कुछ असले ये अपने यहाँ से बनाते थे और कुछ असले जो है ये बिहार से यहाँ पर मंगा के सेल करते थे। जैसे मैंने बताया, इसके अंदर इनकी जस्ट अभी गिरफ्तारी हुई है, इनको रिमांड पे लेके और पूछताछ किया जाएगा। जो हम लोग को इन्फॉर्मेशन इनपुट था कि जो जेल से छूट के जगजीत आया है, अभी कुछ दिन पहले ये जेल से छूट के आए हैं, पिछले वर्ष भी ये जेल गए थे आर्म्स एक्ट में और पुनः इस तरह की गतिविधि में लिप्त हो गए थे। इसके ऊपर जब हम लोगों ने अपना जो सूचना थी उसको डेवलप किया तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर प्रकाश में आई हैं और शीघ्र बाकी लोगों की, जैसे मैंने बताया, गिरफ्तारी इसमें की जाएगी।
जो लक्ष्य चुना था समझ आने लगा है, जो भविष्य बुना था नजर आने लगा है। जीएलए यूनिवर्सिटी, उच्च लक्ष्य की निश्चित प्राप्ति। लक्ष्य चाहे जॉब पाने का हो या जॉब देने का।